नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं हमारे चैनल पर। आज का टॉपिक थोड़ा दिलचस्प है और शायद इससे आप अपने आसपास की महिलाओं और उनके व्यवहार को भी बेहतर तरीके से समझ पाएंगे। हम बात करेंगे उन औरतों की जो बात-बात पर हंसती हैं और इस आदत के पीछे क्या मनोविज्ञान हो सकता है। क्या ऐसी औरतें खुशमिजाज होती हैं या फिर ये हंसी सिर्फ एक मुखौटा है? दोस्तों, ये एक ऐसा टॉपिक है जिस पर अक्सर चर्चा नहीं होती, पर असल में ये कई रिश्तों को और भी गहराई से समझने में मदद कर सकता है। हमारे समाज में अक्सर महिलाओं की हंसी को उनके व्यक्तित्व से जोड़कर देखा जाता है, पर क्या सच में ये एक सही तरीका है? आइए हम इस विषय पर गहराई से बात करें। लेकिन दोस्तों, आज का वीडियो देखने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आपको हमारे नए वीडियो की जानकारी सबसे पहले मिले। वीडियो को अंत तक देखें क्योंकि अधूरी जानकारी आपके समझने में कठिनाई ला सकती है। औरतों का हंसना, इस पर एक नजर। सबसे पहले यह समझना जरूरी है कि हंसना एक नेचुरल इमोशन है। जब भी हम खुश होते हैं, हमारा हंसना एक स्वाभाविक प्रतिक्रिया होती है। पर कुछ लोग होते हैं जो बात-बात पर हंसते हैं, चाहे स्थिति कैसी भी हो। क्या आपने कभी सोचा है कि ऐसी औरतें क्यों हर वक्त हंसती रहती हैं? इसका जवाब सीधा नहीं है, क्योंकि बात-बात पर हंसने के पीछे कई कारण हो सकते हैं। एक औरत अगर हर बात पर हंस रही है तो हो सकता है कि वो अंदर से बहुत खुश हो या फिर वो अपनी नर्वसनेस छिपाने की कोशिश कर रही हो। हंसी कई बार हमें ऐसी बातों से बचाने का तरीका भी हो सकती है जो हमें परेशान करती हैं। हंसी और मनोविज्ञान। दोस्तों, हंसी का सीधा संबंध हमारे मन से होता है। अगर कोई औरत हर छोटी बड़ी बात पर हंसती है तो जरूरी नहीं कि वो अंदर से भी उतनी ही खुश हो। कई बार लोग अपनी परेशानियों को छिपाने के लिए भी हंसते हैं। खासकर महिलाएं, जिन पर समाज की बहुत सारी जिम्मेदारियां होती हैं, वो अपनी भावनाओं को खुलकर व्यक्त नहीं कर पाती। ऐसे में हंसना उनके लिए एक सेफ्टी मैकेनिज्म हो सकता है। जैसे अगर किसी को कोई समस्या है लेकिन वो इस पर खुलकर बात नहीं कर सकती, तो हंसी उसका तरीका बन जाता है उस तनाव को झेलने का। अब सवाल यह है कि क्या ऐसी हंसी असली होती है? नहीं, हमेशा नहीं। कुछ महिलाएं अपने दुखों को छिपाने के लिए हंसती हैं। उन्हें लगता है कि अगर वो अपनी भावनाओं को जाहिर करेंगी तो लोग उनका मजाक बनाएंगे या फिर उन्हें कमजोर समझेंगे। इसलिए वो हर बात पर हंसने का नाटक करती हैं ताकि लोग उनके असली इमोशंस तक न पहुंच पाएं। दोस्तों के बीच औरतों का हंसना। अब आइए एक और दिलचस्प पहलू पर बात करते हैं। अक्सर महिलाएं अपनी सहेलियों के साथ जब होती हैं तो बहुत ज्यादा हंसती हैं। क्या इसका मतलब है कि वो ज्यादा खुश हैं या फिर वो सिर्फ माहौल को हल्का फुल्का बनाने के लिए ऐसा करती हैं?
दोस्तों, यहाँ एक बात समझना बहुत ज़रूरी है कि महिलाएं अपनी भावनाओं को शेयर करने में पुरुषों से अलग होती हैं। वो अक्सर अपनी भावनाओं को खुलकर व्यक्त करती हैं, खासकर तब जब वो अपनी दोस्त मंडली के बीच होती हैं। ऐसे में हंसी सिर्फ एक तरीका है जिससे वो अपने स्ट्रेस को बाहर निकालती हैं। रिश्तों में हंसी का महत्व। अब जब हम बात कर रहे हैं हंसी की, तो हमें यह भी समझना होगा कि किसी भी रिश्ते में हंसी का कितना महत्व होता है। अगर आपकी पार्टनर बात बात पर हंसती है तो जरूरी नहीं कि वो आपको हल्के में ले रही हो। हो सकता है वो आपको खुश करने की कोशिश कर रही हो या फिर माहौल को हल्का बनाने की कोशिश कर रही हो। दोस्तों, यह देखने की जरूरत है कि वह किस तरह की हंसी हंस रही है। क्या वो ईमानदारी से हंस रही है या फिर उसकी हंसी सिर्फ एक बहाना है किसी गंभीर मुद्दे को टालने का। औरतों की हंसी, क्या ये कमजोरी है? अब दोस्तों आते हैं मुख्य मुद्दे पर। बात बात पर हंसने वाली औरतें कैसी होती हैं? क्या ये हंसी उनकी कमजोरी है या फिर ये उनकी ताकत है? नंबर एक, आत्मविश्वास। अक्सर जो महिलाएं ज्यादा हंसती हैं वो खुद पर ज्यादा कॉन्फिडेंट होती हैं। हंसी एक ऐसा माध्यम है जिससे वो अपनी पॉजिटिव एनर्जी को बाहर लाती हैं। ये उनके मजबूत व्यक्तित्व का एक संकेत हो सकता है। नंबर दो, कमजोरी छिपाना। दूसरी तरफ कुछ औरतें अपनी कमजोरियों को छिपाने के लिए भी हंसती हैं। उन्हें लगता है कि अगर वो गंभीर होंगी तो लोग उनकी कमी निकालेंगे, इसलिए वो हर बात को हंसी में टाल देती हैं। नंबर तीन, नर्वसनेस। कई बार महिलाएं नर्वस होने पर भी हंसने लगती हैं। इसे नर्वस लैफ्टर कहते हैं। जब वो किसी अनकंफर्टेबल स्थिति में होती हैं तो हंसना उनके लिए एक डिफेंस मैकेनिज्म बन जाता है। नंबर चार, स्ट्रेस रिलीज। हंसी एक बहुत बड़ा स्ट्रेस बस्टर है। जो महिलाएं ज्यादा हंसती हैं वो अक्सर अपने जीवन में संतुलन बनाए रखने की कोशिश करती हैं। वो अपने तनाव को इस तरह से रिलीज करती हैं ताकि वो अपने काम और रिश्तों में अच्छा प्रदर्शन कर सकें। नंबर पांच, सामाजिक दबाव। भारतीय समाज में अक्सर महिलाओं को अपने इमोशंस को खुलकर व्यक्त करने का मौका नहीं मिलता। ऐसे में हंसना उनके लिए एक सुरक्षित रास्ता होता है अपनी भावनाओं को बाहर निकालने का। तो दोस्तों, बात बात पर हंसने वाली औरतों को सिर्फ एक नजरिए से देखना सही नहीं है। हंसी उनके व्यक्तित्व का हिस्सा है, लेकिन इसके पीछे छिपे कारणों को समझना भी जरूरी है। कभी-कभी यह खुशी की निशानी होती है तो कभी यह छिपी हुई उदासी या नर्वसनेस का इशारा हो सकता है। आशा करता हूं कि इस वीडियो ने आपको नई जानकारी दी होगी और अब आप अपने आसपास की महिलाओं के व्यवहार को बेहतर तरीके से समझ पाएंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि आपको हमारी नई वीडियो की जानकारी सबसे पहले मिले। दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय।